इस सामान ग्यान के महत बूड प्रस्णों में सबसे पहला कि पीतल किन दो धातूं से मिलकर बनी है। देखे कुछ धातूं ऐसी हैं जो मिस्रित धातू कहलाती है निकि दो धातूं मिला दी जाती है। इससे क्या होता कि उनके गुड़ों समर्दन हो जाता वो मजबूत हो जाती है। जैसे कि आपने देखा वो अलोहे पे जंग लगा जाती है लेकि लोहा निकिल क्रोमियम तीनों मिला दी जाए तो वो स्टील बन जाती है। रिस्टील पर कभी जंग नहीं लगती। इसी तरह पीतल दो दातूं से मिलकर बनी है। तामा और जस्ता। कैल्सी फेरॉल कि इस बिटामिन का रासाइनिक नाम है। तो देखे सभी बिटामिन के रासाइनिक नाम होते हैं। तो झो कैल्सी फैराल है। वह विटामिन D का राशानिक नाम है। विटामिन D से हमारी हड़िया मश्बूत होती है। नेत्र दान में नेत्र के किस वाग का दान किया जाता। तो जो नेत्र का एक भाग होता। कौर्णिया düşün उसको दान किया जाता। कोई विदेयक यानि की नियम कोई विदेयक धन विदेयक है या नहीं ये निरड़े कौन करता तो ये निरड़े लोक सबा का अग्याच करता है ये धन विदेयक है कि धन का विदेयक नहीं है विश्व का सबसे बड़ा माधीप कितने माधीप है साथ विष्व का सबसे बड़ा माधीप एसिया माधीप है सभी बड़े नजर किसी किसी नदी के किनारे बसे है उसी तरह हैदराबाद जो है वो मूसी नदी के किनारे बसा है विष्व में चांदी का सबसे बड़ा उतपादक देश कि हर देश में कोई न कोई चीज जादा मिलती है तो विस्व में चान्दी का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो है मैक्सिको छेत्र फल के नुसार विस्व का सबसे छोटा देश जो बहुत छोटा देश है उसका नाम है वैटिकन सिठी स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है तो स्वेज नहर भूमद सागर और लाल सागर को जोड़ती है छेत्र फल की दरश से भारत का सबसे बड़ा राज ये कौन सा है तो सबसे बड़ा राज छेत्र फल की दरश से राजिस्थान है इसका छेत्र फल सबसे अधेक है तो छेत्र फल की दर्श से बारत का सबसे बड़ा राज राजिस्थान और प्रत्वी दिवस कम मनाया जाता तो 22 अप्राइल को प्रत्वी दिवस मनाया जाता फूलों की घाटी किस राज में है फूलों की घाटी उत्राखंड में है सबसे बड़ी हड़ी कौन सी है तो सबसे बड़ी हड़ी जांग की हड़ी फीमर नीत आयोक का अध्यक्ष पहले योजना आयोक होता था अब नीत आयोक उसका अध्यक्ष प्रदान मंत्री आइने अकवरी का लेखक कौन है तो आइने अकवरी का लेखक अबुल फजल होप मेन कब किस खेल से समझ देता है तो होप मेन टैनिस खेल से समझ देता है देश वंदू के नाम से कौन जाना जाता तो चितरण्यन दास असोग चक्र में कितनी तीलियां होती है तो असोग चक्र में 24 तीलियां होती है भारत में सबसे फहली फिल्म कौन सी वनी तो राजा हरिश्चंद और बोलने वाली आलम आरा और मनुस्ट के सदीर में सबसे छोटी हड़ी कौन सी वहाई स्टेपिज जो की कान में पाई जाती तो ये थे महत्फूर प्रस्ण